होंडा मोटरसाइकल एंड स्कूटर इंडिया ने हालिया लॉंच होंडा हाइनेस टीबी 350 को हरियाना स्थित अपने मानेसर प्लांट से डियलर्शिप पर भीजना शुरू कर दिया है और आज से ही ग्राकों के लिए पहली मोटरसाइकल को रोल आउट किया गया है होंडा हाइनेस को ग्राकों के स्पूर्ट करने की प्रक्रिया अगले दो हफ्तों में शुरू की जाएगी बाइक के DLX प्रो वेरियन के गुरुगरा में एक शुरूम कीमत 1,5,000 रुपे है वहीं बाइक के DLX वेरियन की कीमत 1,5,000 रुपे रखी गई है रेट्रो स्टाइल की ये मौडरन क्लासिक 300-500 से पांसो सीसी सेग्मेंट में प्रीमियम उत्पार के रूप में जगा बनाती है और इस बाइक के विक्री भारत में होंडा के बिग विंग नेटवर्क जवारा की जाएगी त्वारों की शुरुआत होते ही जाँ भारते बजार में कई वाहन कंपनियों ने वाहनों पर बंपर डिसकाउंट देना शुरू कर दिया है ताकि जादा से जादा ग्राकों को खुश्यों के इस समय में आकरशित किया जा सके टाटा मोटर्स भी इस दौर में पीछे नहीं रहना चाहती है और कंपनी ने ओल्ट्रोस प्रिमियम हैजबैक पो छोड़कर अपनी सभी कार उपर 65,000 रुपए तक के दमधार छुट दी है त्यौारों के लिए दिये जा रही है लाप, टियागो, टिगोर, निक्सोन और है टाटिगोर पर 30,000 रुपए का लाप दिया जा रहा है और अपने टियागो पर 25,000 रुपए का खास फाइदा दिया जा रहा है हीरो मोटोकॉप ने स्पेंडर प्लस का एक नया ब्लाक एंड एक्सेंट कस्टमाइश्ट एडिशन लॉँच किया है जिसके दिल्दी में एक शोरूम कीमर 64,000 रुपए रखी गई है नए ब्लाक एंड एक्सेंट एडिशन को पूरी तरह काली पेंट स्कीम दी गई है जो कस्टम बॉडी ग्राफिक्स के साथ आती है और इने एक रहाक अलग अलग भी चुन सकते है हीरो स्पेंटर प्लस ब्लाक एक्सेंट को पूरी तरह काले रंग में पेश किया है जो बेस कलर है और ये बाइक के अलोई वील्स एंजन और चेन कवर तक जाता है कंपनी ने बाइक के साथ चुनने के लिए विकल्प के तौर पर बॉडी ग्राफिक्स भी दिये हैं और 899 रुपए देकर बाइक पर रिने लगाया जा सकता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें